नमस्कार आज गुरुवार 28 फरिवरी 2019 तो आईए देखते हैं आज के सारे राशियों के ग्यान संदेश पहली राशी है मेश राशी याने एरिस इसके लिए का ग्यान संदेश है टॉक स्ट्रेट याने सीधी बात करो तेड़ी बात करने से आज तकलिफ हो सकती है अगली रा और शायद आपको नज़र आ सकती है और उसके लिए उस कानून के लिए अनादर व्यक्त करने की इच्छा हो सकती है अगर होती है तो बगेर किसी को दुखाए और बगेर किसी तकलीफ मोल लिए यह जो कानून के बारे में की तुम्हारी नाराजगी है वह बिंदास्त व्य ये यह यह सब कर लो जैसी है वैसी ही है ये मानलो अगली राशि याने कैंसर जिसके लिए का ग्जान संदेश करो याने के प्यार का एक्स्प्रेशन बनो याने के जिस तरीके से फूल खुश्बू बाठता है तुम आज के दिन प्यार विखेरते फिरो अगली राशी है लियो याने सिम्ह राशी जिसके लिए का ज्यान संदेश है reverse of be patient be patient याने के सबूरी रखो इसका reverse जब आता है तो इसका मतलब है कि सबूरी रखने की जरुरत नहीं है जो भी कार्य हाथ में लिया है वो फटाफट पूरा कर लो अगली राशी है कन्या राशी याने वर्गो जिसके लिए का ज्यान संदेश है never trust blindly अंधे बन के कभी भी किसी पेपी भरोसा मत करो अगली राशी है तुला राशी याने लीब्रा जिसके लिए का ज्यान संदेश है love life याने उजाले से प्यार करो इसका मतलब है कि जो भी चीज सामने आ रही है उसको अच्छे उजाले में देखो उसके सारे पहलूँ का अच्छे से अभ्यास करो और फिर उसको मानने करो अगली राशी है विश्चिक राशी याने Scorpio जिसका ग्यान संदेश है Don't Anger याने गुस्सा मत करो गुस्सा करना याने अपनी कमजोरी दुनिया के सामने लाना ये काम कभी भी मत करना हाँ यदि गुस्से की भाशा बोलने की जरुक पड़े तो बोल दो अगली राशी है धनराशी याने Sagittarius जिसके लिए का ग्यान संदेश है reverse of thank your family जब ये कार reverse आता है thank your family याने के अपने परिवार का धन्यवाद करो लेकिन जब ये कार उल्टा आता है तो इसका मतलब है बगै सोचे समझे परिवार का शुक्रिया आदा मत करो परिवार तुम्हारे लिए जो कर रहा है उसमें से जो भी अच्छा है वही लेना और जो बुरा है या तु जिससे तुमें तकलिफ हो रही है वो चीज़े परिवार को दिखा भी देना अगली राशी है केप्रिकॉन याने मकर राशी जिसके लिए का ग्यान संदेश है थैंक गुड्नेस याने अच्छा ही का शुक्रिया आदा करो अगली राशी है अक्वेरियस याने कुम्भ राशी जिसके लिए का ग्यान संदेश है reverse of work on your income source work on your income source याने अपनी उत्पन को आए को बढ़ाने की कोशिश करो लेकिन जब यह का डूलता आता है तब इसका अर्थी यह होता है कि आपको अपना उत्पन अपनी आए बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है जो भी है ठीक है अगली राशी है पाईसेस याने मीन राशी जिसके ल तो यह थे आज के सारी राशीयों के ग्यान संदेश इनके अनुसार आज का देन बिताओ और खुश रहो दन्यवाद